OnePlus बहुत जल्द अपना एक event करने वाला है जहां हम लोग OnePlus 11R के साथ कई और सारे products के launches भी देखने वाले हैं वहीं अभी हाली में हमने OnePlus Pad के कुछ leaked renders देखने को मिले जो काफी हद तक launch होने वाले pad की पहली जलग की तरह इशारा कर रहे हैं OnePlus Pad के leaked specs और features की बात करें तो renders के मताबिक OnePlus Pad में unibody metal मिलेगी इसके अलावा इस tablet में side के bezels पर front facing camera मिलेगा वहीं दूसरी तरफ इसके bezels होगे device के पीछे एक अलग ही दिखने वाला इसका camera होगा जिसके साथ OnePlus logo और OnePlus की फ्रांटिंग भी है इन सभी को एक प्रकार से portrait के बजाए landscape viewing के लिए रखा जाएगा जो की अधिक्तर market में आजकर मौझूद टैबलेट में देखने को मिल जाता है और अगर OnePlus पार के दाए तरफ की बात करें तो महाँ पे वॉल्यूम कीज मौझूद है जबकि पाव बटन आपको टॉप पर दिया गया है बाई और एक connector मिलेगा जो की official stylish accessory की तरह भी काम कर सकता है अगर डिस्प्ले की बात की जाए तो tipsters का कहना है कि टैबलेट में आपको 11.6 इंच का स्क्रीन मिलेगा हाला कि अभी ये नहीं पता चला है कि पानल LCD होगा या OLED डिस्प्ले होगा या कुछ और भी मल सकता है आने बाले समय में इस टैबलेट को लेकर अधिकारिक जानकारी सामने आने की बहुत सारी संभावना है हाला कि official launch में अभी करीब दो हफते का समय भी बाती है तब तक I guess हमें इस टैबलेट के prices का भी पता लग जाएगा मुझे ये बताएगे कि आपको इस टैबलेट की first look कैसी लगी और expected features कैसे लगे comment section लिकर जरूर बताएगा इस वीडियो में फिलाल इतना यासी कई और वीडियो को देखने के लिए बने रहें India TV Digital के साथ